नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। ऑसम कलेक्टिव्स में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं mangalwar vrat की कथा। जी हाँ दोस्तों, जो ये कथा सुन लेता है उसकी आधी समस्या तो ऐसे ही समाप्त हो जाती है। तो आइए दोस्तों, इस कथा को सुनते हैं और लाभ उठाते हैं। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि अगर आपने अब हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें, ताकि इसी प्रकार की महत्वपूर्ण जानकारियाँ आपको समय से मिलती रहें। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, एक समय की बात है, एक ब्राह्मण दंपति की कोई संतान नहीं थी, जिस कारण वह बेहद दुखी थे। एक समय ब्राह्मण वन में हनुमान जी की पूजा के लिए गया। वहाँ उसने पूजा के साथ महावीर जी से एक पुत्र की कामना की। घर पर उसकी स्त्री भी पुत्र प्राप्ति के लिए mangalwar का व्रत करती थी। वह mangalwar के दिन व्रत के अंत में हनुमान जी को भोग लगाकर ही भोजन करती थी। एक बार व्रत के दिन ब्राह्मणी न भोजन बना पाई और न ही हनुमान जी को भोग लगा सकी। उसने प्रण किया कि वह अकेले अगले mangalwar को हनुमान जी को भोग लगाकर ही भोजन करेगी। वह भूखी प्यासी छह दिन तक पड़ी रही। mangalwar के दिन वह बेहोश हो गई। हनुमान जी उसकी निष्ठा और लगन को देखते देखकर प्रसन्न हुए। उन्होंने आशीर्वाद स्वरूप ब्राह्मणी को एक पुत्र दिया और कहा कि यह तुम्हारी बहुत सेवा करेगा। बालक को पाकर ब्राह्मणी अति प्रसन्न हुई। उसने बालक का नाम मंगल रखा। कुछ समय बाद जब ब्राह्मण घर आया तो बालक को देख पूछा कि वह कौन है। पत्नी बोली कि mangalwar vrat से प्रसन्न होकर हनुमान जी ने उसे यह बालक दिया है। ब्राह्मण को अपनी पत्नी की बात पर विश्वास नहीं हुआ। एक दिन मौका देखकर ब्राह्मण ने बालक को कुएं में गिरा दिया। घर पर लौटने पर ब्राह्मणी ने पूछा कि मंगल कहाँ है। तभी पीछे से मंगल मुस्कुरा कर आ गया। उसे वापस देखकर ब्राह्मण आश्चर्यचकित हो गया। रात को हनुमान जी ने उसे सपने में दर्शन दिए और बताया कि यह पुत्र उसे उन्होंने ही दिया है। ब्राह्मण सत्य जानकर बहुत खुश हुआ। इसके बाद ब्राह्मण दंपति प्रत्येक mangalwar को व्रत रखने लगे। जो मनुष्य mangalwar vrat katha को पढ़ता या सुनता है और नियम से व्रत करता है, उसे हनुमान जी की कृपा से सब कष्ट उसके दूर होकर सर्व सुख की प्राप्ति होती है और हनुमान जी की दया से उसके सब कार्य सिद्ध होते हैं। दोस्तों, आप भी हनुमान जी की पूजा आराधना करें और इनका लाभ प्राप्त करें। बजरंगबली ने चाहा तो आपकी सारी मनोकामनाएं जल्द ही पूरी हो जाएंगी। धन्यवाद दोस्तों, राधे राधे।